Hello guys, welcome to our channel Ocean of Knowledge. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे MCQs on history of Jammu and Kashmir. History of Jammu and Kashmir काफ़ी ब्रॉड टॉपिक है, दैट्स वाई इसकी वीडियोस ज़्यादा आ रही हैं ताकि हम इस टॉपिक को कंप्लीट कर सकें। I hope आपको ये वीडियो पसंद आए, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। साथ ही में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप लोग उसे भी ज्वाइन ज़रूर करें। तो चलिए अब हम अपनी आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, who was the founder of Shah Mir dynasty. ठीक है, शाह मीर जो डायनेस्टी थी उसके फाउंडर कौन थे? तो उसके फाउंडर थे सुल्तान शाम शमसुद्दीन। ठीक है, अच्छा यहाँ पे कंफ्यूजन होगा बहुत सारे बच्चों को कि फाउंडर यहाँ पर सुल्तान शमसुद्दीन है, लेकिन जो पहले किंग माने जाते थे मुस्लिम किंग जिन्होंने रूल किया था कश्मीर के ऊपर, वो तो शाह मीर थे और डायनेस्टी का नाम भी शाह मीर है, तो फिर फाउंडर का नाम ये क्यों है? तो ये नाम इसलिए है क्योंकि ये दोनों पर्सन जो है वो सेम ही थे। ठीक है, जैसे हमारे भी क्या होता है, घर का नाम होता है, लेकिन जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं उसमें हमारा रियल नेम होता है, है ना, उसमें हमारा रियल नेम होता है। तो उसी तरह से जो शाहमीर थे वो पहले मुस्लिम रूलर थे कश्मीर के, और उन्होंने जो डायनेस्टी स्थापित की वो थी शाहमीर डायनेस्टी। लेकिन उन्होंने जिस नाम से उस डायनेस्टी को स्थापित किया, जिस नाम से उन्होंने थ्रोन को संभाला, वो नाम था उनका सुल्तान शमसुद्दीन। तो याद रखिएगा, कंफ्यूजन की कोई बात नहीं है। और शाहमीर जो डायनेस्टी थी वो कब स्टार्ट हुई थी, कब मुस्लिम रूल आया था? वो आया था थर्टीन थर्टी नाइन में आया था। ठीक है, और ये जो डायनेस्टी थी ये खब ख़त्म कब हुई थी? ये ख़त्म हुई थी फिफ्टीन सिक्सटी वन एडी में। ठीक है, थर्टीन थर्टी नाइन में स्टार्ट हुई, फिफ्टीन सिक्सटी वन में ये ख़त्म हो गई शाहमीर डायनेस्टी। किसने, कौन थे मुस्लिम रूलर पहले? वो थे शाहमीर, और जिस नाम के अंडर उन्होंने थ्रोन जो है वो एक्वायर किया था वो था सुल्तान शमसुद्दीन। ठीक है, अच्छा अब जो शाहमीर डायनेस्टी थी और जो इसके जो लास्ट रूलर थे वो कौन है? वो है हबीब शाह। ठीक है, हबीब शाह को लास्ट रूलर माना जाता है, लास्ट मुस्लिम रूलर माना जाता है कश्मीर का। अब बड़े सारे लोगों को कन्फ्यूजन होगा कि हबीब शाह लास्ट रूलर थे या फिर यूसुफ शाह चक वो लास्ट रूलर थे। तो इसकी कन्फ्यूजन की कोई बात नहीं है। जो शमसुद्दीन है, मतलब शाह मीर थे, ये फर्स्ट मुस्लिम किंग थे। ठीक है, तो इसके जो लास्ट थे मुस्लिम रूलर जो लास्ट थे वो थे कौन? हबीब शाह। ठीक है, अब यूसुफ शाह चक जो हैं वो लास्ट रूलर थे, किसके थे वो लास्ट रूलर? वो थे चक डायनेस्टी के। ठीक है, क्या हुआ था जब मुस्लिम रूल स्टार्ट हुआ था तो शाह मीर के बाद बड़े सारे रूलर्स ने यहाँ पर रूल किया। ठीक है, बड़े सारे मुस्लिम रूलर्स ने यहाँ पर रूल किया। उसमें जो लास्ट रूलर थे वो थे हबीब शाह। ठीक है, हबीब शाह ने रूल किया था फिफ्टीन फिफ्टीन सेवन से 1561 एडी तक हबीब शाह ने रूल किया 1557 से 1561 तक, और ये लास्ट रूलर थे। इसके बाद क्या हुआ, अकबर ने इन्वेड किया कश्मीर के ऊपर, ठीक है, आर्मी भेजी अकबर ने और इन्वेड किया, ठीक है, अटैक किया कश्मीर के ऊपर, क्योंकि वो कश्मीर को एक्वायर करना चाहता था। लेकिन उस टाइम पे हबीब शाह ने क्या किया, उसको हरा दिया, उसकी आर्मी को हरा दिया। और जो हबीब शाह थे उन्होंने जो मुस्लिम रूलर था, मतलब जो मुस्लिम रूल था वो स्थापित रखा, ठीक है, वो ख़त्म नहीं होने दिया, मुगलों को हरा दिया। अब उनके बाद क्या हुआ, जो नाजिर दीन मोहम्मद गाजी शाह, ठीक है, इनका जो शॉर्ट नेम था वो था गाजी चक, ये आए थे कश्मीर में और इन्होंने हबीब शाह को हराया, ठीक है, हबीब शाह को हराकर इन्होंने चक डायनेस्टी जो है वो स्थापित कर दी, ठीक है। गाजी चक आए कश्मीर में और इन्होंने हबीब शाह को हराया और हराकर अपनी जो डायनेस्टी थी चक डायनेस्टी वो इन्होंने वहाँ पर स्थापित कर दी, ठीक है। अब चक डायनेस्टी में क्या था, चक डायनेस्टी में जो यूसुफ शाह थे, ठीक है, उन्होंने शादी कर ली थी किसके साथ, हब्बा खातून के साथ, ठीक है, हब्बा खातून के साथ उन्होंने शादी कर ली थी और हब्बा खातून जो है वो एक पोइटेस थी, ठीक है। और यहाँ पर एक और नाम आता है इनके बेटे का जिसका नाम था जाकूब शाह, ठीक है। जाकूब शाह ने बड़ी सारी ट्राई की थी कि वो जो थ्रोन है वो अपने अंडर रख सके, ठीक है, वो चक डायनेस्टी को चला सके, लेकिन बाद में अकबर ने फिर से वहाँ पर आर्मी भेजी और उससे लड़ाई की। कहाँ पर आर्मी भेजी थी उस टाइम पे अकबर ने? अकबर ने जो भेजी थी वो भेजी थी हरिपुरा में, ठीक है। मुग़ल आर्मी आई थी, मुग़ल आर्मी कहाँ पर आई, हरिपुरा में आई और उसने जाकूब शाह को हरा दिया। जाकूब शाह को हराकर चक डायनेस्टी का एंड हो गया और मुग़ल रूल जो है वो स्टार्ट हो गया कश्मीर में, ठीक है। इन 1586 में उसने जाकूब शाह को हरा दिया और 1587 में वो स्टार्ट हो गया मुग़ल रूल, ठीक है। तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं करना है, ठीक है। तो कौन थे लास्ट रूलर? लास्ट रूलर थे हबीब शाह, ठीक है। हबीब शाह लास्ट रूलर थे और चक डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन थे? चक डायनेस्टी के लास्ट रूलर माने जाते हैं यूसुफ शाह, क्योंकि जाकूब शाह जो है वो यूसुफ शाह के बेटे थे, तो यूसुफ शाह को लास्ट रूलर माना जाता है चक डायनेस्टी का, ठीक है। अब next, who was the important Hindu ministers during Shah Mir dynasty? Shah Mir dynasty Muslim rule था उस टाइम पे, है ना, लेकिन उस टाइम पे क्या था, जो मुस्लिम रूल था वो, जो मुस्लिम किंग थे वो हिंदुओं के साथ अच्छा बर्ताव करते थे, ठीक है। तो उस टाइम पे शाह मीर डायनेस्टी के टाइम पर कौन से इंपॉर्टेंट हिंदू मिनिस्टर थे? ऐसे तो काफ़ी ज़्यादा हिंदू मिनिस्टर थे, लेकिन जो दो नाम हैं जो इम्पोर्टेंट माने जाते हैं वो है कोटा भट्ट और उदेश्वरी। तो इसका आंसर आ जाएगा बौद्ध, ठीक है, बौद्ध।
दोनों थे, कोटा भट्ट और Udayashri. Next, who was called the Akbar of Kashmir? किसे अकबर ऑफ कश्मीर कहा जाता है? तो अकबर ऑफ कश्मीर कहा जाता है किसे? जैन उल अबिदीन। अच्छा, क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये भी ग्रेटेस्ट किंग थे as Akbar. Okay, next, who built the wooden bridge at Srinagar known as Zain Kadal, है ना? किसने वुडन ब्रिज बनवाया था श्रीनगर में जिसको जैन कदल भी बोला जाता है, ठीक है? तो वो भी कौन थे? जैनुल अबिदीन। जैनुल अबिदीन काफ़ी ग्रेटेस्ट थे, ग्रेटेस्ट किंग थे, इन्होंने बड़े सारे काम किए थे श्रीनगर में। Okay, last time carpet industry जो लगवाई थी कश्मीर में, जो लास्ट टाइम हमने पढ़ा था, वो भी जैनुल अबिदीन ने ही लगवाई थी। अब next, the earliest administrative unit in Jammu and Kashmir was known as. Administrative unit मतलब जो प्र, वो थे प्रशासन था जो, उस टाइम प्रशासन को किस नाम से बुलाया जाता था, ठीक है, पहले जम्मू कश्मीर में तो उनको बुलाया जाता था परगाना के नाम से, ठीक है, परगाना। और बाद में इसी परगाना को रीऑर्गेनाइज करके इनका नाम बदलकर ज़िलाज और तहसील में इनको कन्वर्ट किया गया था परगाना को। Next, who among the following is also called as Zinda Pir Alamgir? इनमें से कौन है, ठीक है, इन चार ऑप्शन में से कौन है जिसको जिंदा पीर या फिर आलमगीर भी बोला जाता है? जिंदा पीर या फिर आलमगीर किसे बोला जाता है? तो वो जो बोला जाता है औरंगजेब को। Next, who was the last Muslim ruler of Kashmir? Last Muslim ruler of Kashmir बताया मैंने पहले ही, कौन था? हबीब शाह। यूसुफ शाह चक जो है वो चक डायनेस्टी के लास्ट रूलर थे, और जिसने किससे शादी की थी? हब्बा खातून से शादी की थी। तो याद रखिएगा लास्ट मुस्लिम रूलर कौन है? Habib Shah. Next, how many times did Akbar visit Kashmir? तो अकबर कितनी बार कश्मीर आए थे? तो अकबर जो है वो तीन बार कश्मीर आए थे। सेवनटीन टाइम्स मोहम्मद गजनी आए थे कश्मीर पर, इन, सॉरी इंडिया पर अटैक करने। सत्रह बार इंडिया पर अटैक करने आए थे मोहम्मद गजनी। तीन बार अकबर आए थे और जहांगीर आया था कश्मीर में कितनी बार? तेरह बार। तेरह बार जहांगीर आए थे। क्वेश्चन का आंसर हो गया थ्राइस, तीन बार आए। Next, who came to India at Jahangir court to seek permission to open factories? Jahangir के दरबार में कौन आए थे परमिशन लेने के लिए कि क्या हम यहाँ पर इंडिया में फैक्ट्रीज लगा सकते हैं या नहीं? तो ये परमिशन लेने कौन आए थे? ये दोनों। इसका ऑप्शन आंसर आ जाएगा बहुत। कौन कौन? कैप्टन विलियम हॉकिंस और सर थॉमस रॉय, ये दोनों आए थे जहांगीर के कोर्ट में फैक्ट्री सेट करने की परमिशन लेने के लिए। Next, in Kashmir Afghan rule was followed by. Kashmir में अफगान रूल के बाद कौन सा रूल आया? तो अफगान रूल के बाद आया सिख रूल। क्या हुआ था? सबसे पहले हिंदू पीरियड आया, हिंदू पीरियड के बाद मुस्लिम आए, मुस्लिम के बाद क्या हुआ?
मुगल मुगल रूल आया मुस्लिम के बाद, मुगल रूल के बाद आया सिख रूल, फिर सिख रूल के बाद सॉरी मुगल रूल के बाद आया अफ़गान रूल, अफ़गान रूल के बाद आया सिख रूल और सिख रूल के बाद स्टार्ट हुआ हमारा डोगरा पीरियड, ठीक है, जिसे हम मॉडर्न हिस्ट्री भी बोलते हैं। अब next, who is called Sher Duggar? Sher Duggar किसे बोला जाता था? तो शेर डुग्गर का टाइटल मिला था प्रेमनाथ डोगरा को। Okay, next, who among the following is the first Sikh ruler in Kashmir? इनमें से कौन पहले सिख रूलर थे कश्मीर के? ठीक है, तो कश्मीर के पहले सिख रूलर कौन थे? रंजीत सिंह जी, ठीक है, Maharaja Ranjit Singh. Next, who was the father of Maharaja Ranjit Singh? तो महाराजा रंजीत सिंह जी के पिताजी का नाम क्या था? तो उनके पिताजी का नाम था Maharaja Mahan Singh. Next, Sikh rule lasted for dash years in Kashmir. Sikh rule जो है वो कितने सालों तक रहा कश्मीर में? तो सिख रूल जो है वो 27 साल तक रहा, ठीक है। कब स्टार्ट हुआ था Sikh rule? Sikh rule start हुआ था 1819 से 1846 तक, ठीक है। और फिर इसके बाद 46 के बाद स्टार्ट हो गया था हमारा Dogra period. Next, Gulab Singh purchase Kashmir from the East Indian Company at the cost of, कितने रुपए से खरीदा गया था कश्मीर को, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी से? तो वो खरीदा गया था rupees seventy five lakh Nanak Shahi रुपया, ठीक है, नानक शाही, नानक शाही, seventy five lakh Nanak Shahi rupees. Next है the treaty of Amritsar in which Maharaja Gulab Singh played an important role was signed on. Treaty of Amritsar कब साइन की गई थी? कब साइन की गई थी? 16 मार्च 1846 को, ठीक है। अब ट्रीटी ऑफ अमृतसर क्या थी जिसमें गुलाब सिंह जी ने सेवेंटी फाइव लाख नानकशाही रुपीज़ में कश्मीर को ख़रीदा था ईस्ट इंडिया कंपनी से, ठीक है, उसी को ट्रीटी ऑफ अमृतसर बोला जाता है। थैंक्स गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसी के साथ टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप लोग उसे भी ज्वाइन ज़रूर करें। Thank you.